All right, welcome back. In our first lesson, I will introduce you to the structure of Microsoft Excel. हम सीखेंगे हर एलिमेंट के बारे में जो आप देख रहे हैं स्क्रीन के ऊपर, ठीक है। The top part of this software is called as ribbon, ठीक है। ये जो आप पार्ट देख रहे हैं ऊपर वाला, इसको रिबन कहते हैं। इसमें स्ट्रिप ऑफ बटन्स हैं, आइकन्स आप देख रहे हैं अबव द वर्क एरिया, ठीक है। The ribbon has number of tabs, इसमें डिफरेंट टाइप्स के टैब होते हैं, ठीक है। According to command and action के जो हम परफॉर्म करते हैं उन टैब्स को। जैसे हमारा ये जो हो गया है पहला, ये होम टैब है, उसके बाद इंसर्ट है, ड्रॉ, ड्रॉ है, पेज लेआउट हो गया हमारा, फार्मूलाज, डेटा एटसेट्रा, और भी कुछ टैब्स हैं, ठीक है। इनको टैब कहते हैं। ये हम परफॉर्म करते हैं according to command and action जो होता है उससे रिलेटेड हम ये ऑपरेशंस परफॉर्म करते हैं। तो ये हमारा रिबन होता है, इसमें मुख्तलिफ किस्म की कमांड्स और एक्शंस परफॉर्म की जाती हैं। अब इससे जो नीचे वाला पार्ट है ये आप देख रहे हैं, इसको कहते हैं वर्क एरिया। वर्क एरिया जो है ये कंपोजिशन है डिफरेंट टाइप्स ऑफ सेल की जो आप देख रहे हैं यहाँ पे। ये यहाँ पे ए टू जी जो है ये हम ये कॉलम है और ये नंबर जो है ये हमारी रोज हैं, ठीक है। तो आइए देखते हैं एक Microsoft Excel की शीट में कितने कॉलम्स होते हैं। तो एक Microsoft Excel की जो शीट है उसमें कॉलम्स होते हैं 16,384 कॉलम्स होते हैं एक शीट में, और नंबर ऑफ रोज जो होती हैं 1,48,576 रोज होती हैं एक शीट में। तो ये जस्ट हम एक शीट की बात कर रहे हैं जिसमें एक million forty eight thousand five hundred seventy six rows हैं प्लस 16,384 कॉलम्स हैं। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना पावरफुल है ये सॉफ्टवेयर। और ये जस्ट हम एक शीट की बात कर रहे हैं। अगर आप दूसरी शीट ऐड करना चाह-, चाहते हैं तो वो भी ऐड कर सकते हैं। ये जो आप प्लस का आइकन देख रहे हैं इससे न्यू शीट आप ऐड कर सकते हैं। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो शीट 2 देखें यहाँ पे इंसर्ट हो गई है। तो इस तरह जितनी आप चाहें शीट ऐड करते जाएं और साइमल्टेनियसली आप किसी भी शीट पे काम कर सकते हैं, ठीक है। अब आप डिलीट कैसे करना चाहते हैं कोई भी शीट, उस शीट पे क्लिक करेंगे और राइट क्लिक करके जस्ट आप ये डिलीट का बटन प्रेस करेंगे तो वो शीट डिलीट होती जाएंगी। ठीक है, अब हमारी दो चीज़ें रह गई, एक ये वाला ये नेम बॉक्स कहलाता है, ठीक है। इससे हम जिस सेल पे काम करते हैं वो हमें सेल बताता है कि उस सेल का नाम क्या है। तो हम यहाँ पे सी कॉलम है और फोर रो पे काम कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखें ये नेम बॉक्स है, नेम बॉक्स है जो आपको बता रहा है कि आप एक्टिव हैं सेल फोर पे, ठीक है। ये यहाँ पे भी होगा, इससे ये देखें यहाँ पे भी ग्रीन लाइन आपको दिख रही है, यहाँ पे मतलब हम सी फोर पे काम कर रहे हैं और एक्टिव सेल यही है। इस पे हम कुछ भी ऐड कर सकते हैं, टेक्स्ट, नंबर वगैरह। और ये जो आप देख रहे हैं ये फार्मूला बार है, ठीक है। फार्मूला बार में टेक्स्ट ऐड करते हैं हम, यहाँ पे एडिट करते हैं सेल को या फार्मूला वगैरह पुट करते हैं जैसे। और ये हमें सजेशंस देता है अगर हम किसी फार्मूला को सर्च कर रहे हैं। जैसे ही हम इज इक्वल की साइन प्रेस करेंगे और यहाँ पे देखें हम एस प्रेस कर रहे हैं तो ये देखें यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स की हमें सजेशंस दे रहा है कि आप किस फार्मूला को सर्च कर रहे हैं। हम जैसे ही सम प्रेस कर रहे हैं तो देखें यहाँ पे सम से रिलेटेड दूसरे भी हमें सजेशंस दे रहा है। So it allows us to visualize and suggest the related formulas. We will learn one by one, हम एक एक करके हर चीज इसमें सीखेंगे और at the end you will be advance user of this software. So अब तक के लिए आप इस पे प्रैक्टिस करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.